मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी का एक खास कंट्रोल है और वो उस कंट्रोल को कभी भी नहीं छोड़ेंगा कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को अगर धांदी के इल्जामात साबित हो गए तो क्या पाकिस्तान को दुबारा एलेक्शन की तरफ जाना पड़ सकता है मोदी साथ के बच्चे लंदन में नहीं है उनकी कोई खाहिश नहीं है कि ट्रांटों के अंदर अपने बचे को पियार लेकर दे उनकी कोई खाहिश नहीं है को दुबाई के इंदर उनके विलाज बने रेकिन पाइम मिनिस्टर मोधी का इतना जोर है। कि जोर भोलेगे ना पॉलेटिकल लelleांगवेच पराइम मिनिस्टर मोधी का इतना इंफिलूंस है। ऐगर आप देखें रामन्स जोर हों जोर करें आ nó उंका वह चिज कर रहे है। आमेरिका को बोला कि अच्छे दोस्स देते हैं और समार्ट दोस्स को अवेल करते हैं लिल्हाजा आप हमें फॉर्स ना करें क्या कहते हैं इंडिया की फॉरन पॉलिसी कितना अजाद आजार वह जब चाहें अमेरिका को शट अप कॉल देते हैं, उनकी बात नहीं मानते हैं, उनकी जो ऑफर्स हैं, उनको ऑप्शन की तरह लेते हैं, और पाकिस्तान अमेरिका के आगे हमेशा भीगी बिल्ली बनकर बैठा रहते हैं डॉक्टर जे शंकर वहाँ पे दुनिया की तमाम लिडर्शिप को मिल रहे हैं, और पाकिस्तान के अंदर इस वकत इलेक्शन्स, रिगिंग और एक के टेकर हकूमत है, जिसके फॉर्ण रिनेस्टर का नहीं बदा है, पाकिस्तान का मुकाबला इस टाइम इंडिया से है, बिल रहे हैं, शिफ्ट हो जाए, माइग्रेट कर जाए, इस बिग इंडिया माइग्रेशन इस नौट सब्जेक्ट, वजीरे खार जाए, वहां बैठके अमेरिका को शट अप कॉल दे रहा है, तो मेरा ख्याल है कि एक रियास्त को इतना इंडिपेंडनेंट और स्ट्रॉंग हो होना चाहिए, नमस्कार, आपका स्वागत है, हमारी एक और नई रियक्शन वीडियो में, दोस्तों, भारत के अंदर जिस परकार से मोधी सरकार काम कर रही है, चाहिए वो भारत की फोरन पॉलिसी हो, आपने देखा ही होगा कि किस परकार से हमारे जो वीदेश मंत्री है, पैस जैशंकर साहब, वीदेश के दूसरे देशों के अंदर किस परकार से भारत की बात को रखते हैं, इसके अलावा भारत के अंदर ही मोधी सरकार जिस परकार से बड़े डिसिजन ले रही है, यह सब बातें देखकर इनको सुनकर पाकिस्तानियों का रियक्शन आता है, काफी मजदार होता है, तो ऐसी ही एक और वीडियो हम देखने वाले हैं, जो भारत के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड जो उत्राखंड के अंदर जो लागू हुआ है, उसको लेकर आ रही है, तो वीडियो को पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबाना तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे प्राइम निस्टर मोदी का एक खास कंट्रोल है, और वो इस कंट्रोल को कभी भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है जी, यह कहा जाता है कि यह यूनिफॉ प्राइम निस्टर मोदी का इतना जोर है, इसको जोर बोलेंगे ना आप प्लिटिकल लेंगविच में, और प्राइम निस्टर मोदी का इतना इंफिलूंस है, फॉक्जामपल अगर आप देखें, राम मंदर की नागरेशन देखें, यह जोर है उनका वो जो चीज़ आप सारी की सारी बोली वोड़ वो है, वो मतलब यह स्पोर्ट्स मन देखें, खलाडी देखें, और आप उनको देखें, जो जो टेस्ट हो रहा है, जिसको उनने एक खास तोर पर एक खास एंगल पर लेके आगे हैं, यह इट मीन्स डेट यह चीज़े हैं, कहा जाता है कि जो इंडियन कॉंसिटिशन है, उसका एक आर्टिकल 44 है, जिसे वो यह कहते हैं कि डिरेक्टिव प्रिंसिपल है, जिसके मताबक जो स्टेट है, वो एंडेव, डे विल डू डू इवल डू फर, डे विल डू डू अवर्टिशन तो सिक्यर अ यूनिफर्म सीवल कोड फर इ जो यह बात कर रहा है, जितनी भी स्टेट्स हैं, वो इसके लिए काम करेंगी, बट जो लेकिन फिर भी यह उन्होंने जो इना डिस्क्रिशन है गोवर्मन की वो करें यह ना करें, जो इत मेंस, वो आपनी इव्लिम्ट इव्लिम्ट इट उत्रगंड, इप टेक इट टेक गुझराथ. it means they are creating their own constituency, वो अपनी constituency create करने, और यहाँ पर जिसको यह लॉस पसंद है उर रहे, जिसको यह लॉस पसंद है वर रहे धिश्रोड उन्ही है वर रही रहे, शिफ सो जाहें, migrate कर जांए, इस बिग इंडिया माइडिशन इस नोड़ सब्जेक्ट जो यह जिसे वो कहते है न यह एक बड़ा पॉलिसी लेवल का डिसीजन है पुलिटिकल लेवल का डिसीजन है आप कहा जाता है कि डिफर्ट सिवल कोर्ट हैं इंडिया के अंदर अब यह चीजे कैसे होंगी फॉर मुस्लिम पर्सनल लाँ है ने झालिए निए और स्टिक्ति देशन धृति है जो हिंडू मैरेज एक नाइटी फिटी फटी फाइव के ताद चलता है अधिन एंसमु हो अपॉर के जीजेंट के ताद गऩों देदा छृते हैं इस तरह अधर किमेनिटीज देशन फरेसिज हैं Jews हैं वो अपने उस तैट चलते हैं अब ये एक जिसे वो कहते है ना एक चीज है अब वो कहते हैं जी सबसे पहले क्या होगा खत्रा किसी को रिलिजिस और किल्चरल डिवर्स्टी को मुझे ऐसा लगता है कि I think the political leadership in India I was just love the way Prime Minister Modi he says nothing but he does everything that is that is how things should be done you don't say anything you pass on instructions you let people do what you want to get it done but at the end of the day you you stay silent so they must understand that this segment of the society or the people who want this in Uttarakhandar Osama and Gujarat they don't want this maybe diversity they want to you know have a homogeneous society so I think if if this is passed by the majority then respect it you don't have a choice other than to respect these laws or that is human rights to compromise on the way that this is respect India की क्यों नहीं होती उनकी इज़्जत पूरी दुनिया में क्यों बन गई है अफगानिस्तान से में जितने मुस्ते मुमालिक हैं उनकी इज़्जत भी करते हैं प्रोटोकॉल भी देते हैं उनका आओ भाकत करते हैं कि आज जो एक दफा मारे मुलक में आके चाहें इंवेस्टमेंट करो चाहें यहां से ले भी जाओ क्या समझते हैं इंडिया की क्यों तरी रिस्पेक्ट आप जिसरां देखें उनकी डिवेलेप्मेंट इस्ट्रीम लेवल बहुत जाद है वो और फजूल बातों पर इतनी बा अजय का पाकिस्तान का मुकाबरा इसे बिल्कुल नहीं हमारे मेसिकों हमारी जो लेबर बहुत जीरो है तरह उसे उपर आते हैं लेकिन अवारी डिवेल्मेंट में हम तो बिल्कुल जीरो पही है क्योंकि हमारे जो पूरी पाकिस्तान में दस जार आट सो असी गाड़ियां मारे प्रोडोकोस में उस होती है उनकी वह अमेरिका है और यह पाकिस्तान है क्यों अधर कि लेदिवार की उनकी सििनकों ना तो आए होप दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी और जैसा की वीडियो के सुरूआत में आपने जिनको सुना है वो पाकिस्तान के पत्रकार है डोक्टर कमर चीमा और वो यहाँ पर बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर जो अभी हाली में उत्राखंड के अंदर जिसको लागू किया गया है और अब खबरें यह आ रही है कि इसको दीरे दीरे पूरे भारत क के अंदर लागू किया जाएगा उत्रपरदेश हो गुजरात हो मध्यपरदेश हो असम हो राजस्तान हो कहीं सारे ऐसे स्टेट बताय जा रहे हैं जहां पर दीरे दीरे जो है ना यूनिफॉर्म सिविल कोड को यहां पर लाया जाएगा जिसके तहत होता क्या है कि हो जाते हैं तो इसे के उपर आपने जो पाकिस्तान की जो पत्रकार एक अमर चीमा उनको आपने यहां पर सुना है इसके अलावा वीडियो के अंदर आपने जो आना पाकिस्तानी पब्ली का रियक्शन भी देखा है जिस जहां पर बात हो रही है भारत की फॉरण पॉलिश निखतानी जाते हैं तो और पैसाी मांगते हैं उनसे तो जब आप मांगने वाले हो तो फिर आपका कोई रिस्ता नहीं होता है आपका हमेसा यूज होता है बाकि आपने पूरी वीडियो देखी है अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके जरूर बताना हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद